धर्मक्षेत्रे Kurukshetra ए समवेतायुयुत्सवः मामका पांडवाश्चैव किम कुर्वत संजय। Hare Krishna. सो आज हम चर्चा करेंगे Bhagavad Gita के प्रथम अध्याय, जिसका शीर्षक है Arjuna विषाद योग। तो हम इसको summary यानी कि संक्षिप्त में इस पे चर्चा करेंगे इस acronym के द्वारा, इंग्लिश में DOUBT, कि कैसे Arjuna को DOUBT हुआ इस पूरे चैप्टर में और क्या-क्या इस चैप्टर में मेन पॉइंट्स हैं, उसको इस acronym के माध्यम से हम जानने का प्रयास करेंगे। तो D O U B N T। तो चैप्टर की शुरुआत होती है डी यानी Dhritrashtra और दुर्योधन से। तो Dhritrashtra पूछ रहे हैं संजय से कि भाई मेरे पुत्र और पांडु के पुत्र जो धर्म क्षेत्र Kurukshetra में गए तो क्या हुआ। तो भौतिक दृष्टि से अगर भारी दृष्टिकोण से देखें तो ऐसा लगता है कि बहुत ही सिंपल सा सवाल है, लेकिन इसके पीछे बहुत कुछ छिपा हुआ है। अर्थात Dhritrashtra और दुर्योधन को काफी चिंता थी कि भाई क्या होगा, क्या हमारी जीत होगी कि नहीं। अनेकों बार प्रयास किया गया था संधि करने का, Krishna स्वयं, भगवान स्वयं गए थे शांति दूत बन के कि संधि हो पाए, लेकिन वो सारे प्रयास विफल हुए। क्यों? क्योंकि Dhritrashtra और दुर्योधन बेसिकली वो संधि नहीं करना चाहते थे। उन्होंने जब पांच पांडवों ने, जब भगवान ने पांच गांव मांगे तो भी उस आ, को भी उन्होंने स्वीकार नहीं किया। क्यों? क्योंकि वो सिर्फ Dhritrashtra जो भौतिक दृष्टि से अंधे नहीं थे, वो आध्यात्मिक दृष्टि से भी अंधे थे। जो व्यक्ति काम, क्रोध, जो ईर्ष्या, जो जो लस्ट यानी कि कि ग्रीड, लालच से जो वशीभूत होता है, तो वो बाकी चीज़ों में जो सही और गलत की पहचान खो देता है, अर्थात आध्यात्मिक दृष्टि से वो अंधा हो जाता है, जिस प्रकार Dhritrashtra और दुर्योधन। फिर वह Dhritrashtra अगले श्लोक में जाते हैं अपने गुरु द्रोणाचार्य के पास और सभी साइड्स के दोनों तरफ, दोनों पक्ष के जो योद्धा हैं उनका वर्णन करते हैं अलग अलग प्रकार से। और बेसिकली वो उनको ये उत्साह देना चाह रहे हैं कि ताकि वो अपने बेस्ट फाइट करें, वो अपना पूर्ण उसमें शक्ति लगाएं लड़ने में पांडवों के साथ, ताकि जो कि जैसे Arjuna जो द्रोणाचार्य जी की सबसे श्रेष्ठ और सबसे प्रिय शिष्य थे, ताकि द्रोणाचार्य जी उनकी तरफ कोई प्रिय, अपना प्रिय जो पन है या फिर उनकी जो जो अफेक्शन है उनके प्रति उसको वो छोड़ दें और ताकि युद्ध में अपना पूरा बेस्ट फाइट करें। तो ये दुर्योधन और Dhritrashtra का वर्णन है कि कैसे वो आध्यात्मिक दृष्टि से अंधे थे। फिर आता है ओ यानी Ominous result. तो बहुत प्रकार के जिसको बोलते हैं कि कि अलग अलग इनऑस्पिशियस यानी कि बैड चीज़ें दिख रही थी। जैसे कि जब कौरवों ने अपने शंख बजाए और उसके बाद पांडवों ने अपने शंख बजाए, भगवान Krishna ने पंचजन्य जब बजाए तो आता है कि कौरवों के हृदय विदीर्ण हो गए, उनके हृदय मतलब शैटर हो गए। क्यों? क्योंकि जब जो गलत की तरफ होगा और जब धर्म क्षेत्र में युद्ध हो रहा है तो जो जो गलत करेगा उसका, जैसे मान लो चोर अगर पुलिस के सामने उसका हृदय थोड़ा कांपने लगता है, अरे पुलिस मुझे को पकड़ ना ले, मेरे मेरा झूठ सामने ना आ जाए, मेरा असत्य सामने ना आ जाए। लेकिन पांडवों के साथ ऐसा नहीं हुआ। वो तो जानते हैं कि वो सत्य के साथ हैं, धर्म के साथ हैं और भगवान जिसके साथ हैं उसका कभी नाश नहीं हो सकता। तो भले ही इसमें इसमें बहुत इंपॉर्टेंट शिक्षा है कि कि कौरव जो कि बहुत स्ट्रांग थे, द्रोणाचार्य जी, भीष्म पितामह जी, कर्ण आदि, सारे महान योद्धा थे ये, और पांडव उनके तुलना में उतने श्रेष्ठ नहीं थे, लेकिन भगवान जिसके साथ और धर्म जिसके साथ, अंत में विजय उसी की होती है। यह अठारहवें अध्याय में भी आगे चलकर आएगा। तो श्लोक संख्या तेरह से लेकर बीस पे ये Ominous रिजल्ट्स की बात है। हनुमान जी भी बैठे थे Arjuna के के रथ पर सवार होकर, और उनको Arjuna को बहुत सारे देवी देवताओं से भी अलग अलग चीज़ें प्राप्त थी, जिससे ये अलग अलग चिन्ह हैं, अलग अलग निशानियां हैं, जिससे कि पता चलता है कि विजय अल्टीमेटली पांडवों की होगी और और कौरवों का नाश होगा। तो पहले बारह श्लोक में Dhritrashtra और दुर्योधन का वर्णन, फिर अगले तेरह से लेकर बीस में Ominous result यानी कि बैड साइंस, अलग अलग अब अपशगुन जिसको बोलते हैं हिंदी में। <laughs> तो यू उसके बाद आता है ओ के बाद आता है U, uncertainty. Uncertainty means doubt, क्या करना है क्या नहीं करना। तो Arjuna कंफ्यूज हो गए। श्लोक संख्या 21 से लेकर 27 उन्होंने कहा भाई Krishna भगवान आप हमको बीच में लेके चलो, मैं निरीक्षण करना चाहता हूँ रथ कि इस दोनों आर्मीज का, दोनों पक्षों में कौन कौन लड़ने को आया है। तो उन्होंने, भगवान दास हैं, भक्त वत्सल हैं, तो भगवान भक्त के भी दास बन जाते हैं। ये भगवान की स्पेशल क्वालिटी इस श्लोक में दिखाई देती है कि एक भक्त के ड्राइवर बन गए, चैरियटियर, तो उनका रथ चला रहे थे। भगवान अपने भक्त से इतना प्रेम करते हैं। तो फिर जब उन्होंने निरीक्षण किया, जब जब Arjuna ने निरीक्षण किया तो अलग अलग उन्होंने देखा कि मेरे चाचा, मामा, गुरु, अलग अलग भाई, बंधु, मित्र, तो सब लड़ने के लिए आए हैं, तो उनको कंफ्यूज से हो गए। आगे आता है कि वो बिविल्डर हो गए, B for bewilderment. Bewilderment means क्या करना है क्या नहीं करना, पूरी तरह कंफ्यूजन, अनसर्टेनिटी, सही गलत की समझ ना होना। और उससे क्या हुआ, उनके हाथ कांपने लगे, उनके गांडीव है उनके हाथ से फिसलने लगा, उनको बेसिकली एक लैक ऑफ स्पिरिचुअल आइडेंटिटी हो गया, आइडेंटिटी क्राइसिस हो गया, उनको समझ नहीं आया कि मेरे क्या करने योग्य है क्या नहीं करने योग्य। और फिर लास्ट में आता है श्लोक संख्या 31 से लेके 46 तक, 46 तक, Turning point. तो पूरा युद्ध स्टार्ट ही होने वाला था, सबने अपने युद्ध के नगाड़े बज चुके थे, शंख बज चुके थे, सब अपना धनुष तीर वगैरह रथ के साथ सब तैयार हैं। और Arjuna अब बोलते हैं कि अगर मैं युद्ध करूंगा तो इससे बाकी लोगों की मृत्यु होगी, मेरे भाई बंधुओं की मृत्यु होगी, उससे मेरे को आ, सिन मिलेगा यानी कि पाप कर्म मिलेगा, उससे नरक में जाना पड़ेगा। और अगर मैं जीत भी गया तो क्या होगा, तो तो मैं किसके साथ इसका भोग करूंगा, मैं एंजॉय करने के लिए कोई होएगा ही नहीं, तो अपने जब भाई बंधु ही नहीं तो इस राज्य का भी क्या करूंगा। और फिर इससे परिवार में भी बहुत हानि होगी, परिवार के संस्कार खत्म हो जाएंगे, स्त्रियों को कौन रक्षा करेगा। अलग अलग प्रकार से कारण दिए जो कि भौतिक दृष्टि से सारे कारण सही प्रतीत होते हैं, लेकिन हम आगे देखेंगे कि आध्यात्मिक दृष्टि से कैसे वो कारण उचित नहीं थे। और फिर फाइनली अंततोगत्वा क्या होता है, Arjuna अपना रथ पे युद्ध का ना करने का फैसला करते हैं कि कहते भाई मैं मर जाऊं यही बेटर है बजाय कि इनको मारने के। तो फाइनली अपना गांडीव भी छोड़ देते हैं और और बहुत ही निराश Arjuna विषाद योग, बहुत ही दुखपूर्वक अश्रु के साथ वो ये पहला चैप्टर समाप्त होता है Bhagavad Gita का, Arjuna विषाद योग, जिसमें Arjuna कंफ्यूज्ड हैं। और ये लेसन है हमारे लिए कि अगर हम लाइफ में वॉर यानी बैटल फील्ड यानी कि कि ऐसी परिस्थितियों में होंगे जब हमें भी समझ नहीं आएगा क्या करना है क्या नहीं करना, और हम सिर्फ अपने आप ही निरीक्षण करते रहेंगे, अपने आप ही समझने का प्रयास करेंगे, तो शायद हम सफल ना हो। उस समय हमें गुरु की ज़रूरत होती है, जैसे Arjuna को Krishna की ज़रूरत थी। उस समय हमें संतों साधु संग की ज़रूरत होती है। तो उस प्रकार से हम परिस्थिति को सही रूप से समझ पाएंगे और बजाय कि निराश होकर अपना कर्म त्याग करना, भक्ति त्याग करने से कुछ नहीं होगा। लेकिन भगवान में हम देखेंगे आगे कैसे Arjuna को उत्साह देते हैं, कि कैसे उनकी अनसर्टेनिटी को क्लियर करते हैं, डाउट्स को क्लियर करते हैं, और कैसे Arjuna अंतोगत्वा विजय को प्राप्त करते हैं। तो दोबारा से इसको संक्षिप्त में अगर करें तो DOUBT acronym है DOUBT.
D for Dhritarashtra Duryodhana की कैसे शुरुआत होती है पहले चैप्टर की, आध्यात्मिक दृष्टि से उनका जो काम की और और क्रोध की वजह से वो आध्यात्मिक दृष्टि से अंधे थे। फिर Ominous result यानी कि अपशगुन, अलग अलग प्रकार से अपशगुन थे, यानी कि कौरवों को की हार के अपशगुन। तीसरा U uncertainty confusion bewilderment U के बाद बी बिविल्डरमेंट कंफ्यूजन था Arjuna को, बहुत कंफ्यूज थे, समझ नहीं आ रहा क्या करना है क्या नहीं करना। और लास्ट में T Turning point, अल्टीमेटली अलग अलग कारण देते हैं और बोलते हैं मुझे युद्ध नहीं करना। और ये चैप्टर यहाँ पे समाप्त होता है। Hare Krishna, बहुत बहुत धन्यवाद।